तो क्याल चल स्रेकाल मैं हून यान मैने और गाईज वेलकम टू माई लास्ट वीडियो अफ दे यर आज भी मेरे पास काफी सारे इंट्रेस्टिंग स्टोरीज है तो वीडियो को इन तक जरूर देखना और भाई फ्यूचर में भी अपडेटेड रहने के लिए सब्सक्राइब कर देना यार अपने भाई के चैनल को बहुत क्लोज है हम लोग अभी 1.8 मिलियन के सो या कर देना यार तो चलिए अब हम लोग बात कर लेते शारूख खान और के के बारे में तो रिपोर्ट के हिसाब से बोला जा रहा है कि शारूख खान शायद के अगेंस्ट लीगल अक्शन लेने वाले हैं तो लेट मी एक्स्प्लेइन बहुत सारे आर्टिकल्स आये इस टोपिक पर और यूल आर सेंग कि के यार के जो बेशरम रंग सौंग कर रिव्यू किये थे अब पता नहीं उन्होंने सही में लीगल अक्शन लिया है कि नहीं बट इसके बारे में कुछ अपडेट्स आते हैं तो आई विल डेफिनेटली लेट लेट यू नो बाइद वेई वाइल वेर अन इस टोपिक तो एक SRK के फैन PJ Explained से खुश नहीं है बेसिकली वो ट्विटर में उनको टैग करके एक वीडियो अपलोड किये जहां पर वो अपना ओपिनियन दिये कि PJ Explained बे मतलब का क्रिटिसाइज कर रहे हैं पठान फिल्म को अभी तक ट्र क्यों ना हो एक दूसरे को respect करना चाहिए हमें जिसके नीचे वो यूजर ये reply दिये My only point is that it's too early to give your opinion even before release of its trailer कम से कम मूवी को अच्छा या बुरा उससे पूरी देख कर कहो बाकी आपसे कोई hate anyways तो चलिए अब आगे बर तम लोग बात करने वाले रिशब पन्त के accident updates के बारे में 3-6 months to recover from the ligament injury तो ये एकदम minimum है इससे जादा भी लग सकता है तो upcoming जो उनका tournaments वागेर है जैसे कि IPL वो definitely miss होने वाला है इसके बाद DDCA के डिरेक्टर ने ये कहा कि Pant is smiling and is very confident he is talking to everyone तो चलिए अब आगे बर तम लोग बात करने वाले crazy xyz के बारे में इस picture on thumbnail it's clearly used for clickbait actual video doesn't have such scene पहले Mr.Indian Hacker भाई की Scorpio का accident अब crazy xyz भाई को साप ने काट लिया coincidence होगा I am not their hitter but seems like they know really well how to fool kids salute to his friend who manages to take a perfect picture of him during such a rush so यह उन्होंने doubts उठाया कि ये incident सही में हुआ था कि नहीं and not only him, super khalsa भी अपने channel में एक video upload के थे इस topics related जहां पर उन्होंने allegations लगाया था कि ये एक publicity stunt है and वो crazy xyz को ये challenge भी दिये कि साप ने जहां उनको काट आ वो आके सामने camera में दिखा है anyways तो चलिए बागे बढ़त हम लोग बात करने वाला है round 12 के बारे में तो क्या आपको पता है कि round 12 का latest video पहले ही leak हो गया था जहां seriously बहुत सारे channels उनका zombie part 2 को re-upload करने लग गये थे अब आप लोग साचे होगे कि round 12 ने इसको upload नहीं किया तो लोगों को कैसे मिल गया ये वीडियो well मेरा उनके manager से बात हुआ और उन्होंने बताए कि ये वीडियो को वो unlisted करके रखे थे channel में पता नहीं ये link कैसे leak हो गया और दूसरे logo तक पहुच गया जो की re-upload करने लगे फिर तो जैसे ये leak का news उन तक पहुचा तो फट से वो ये वीडियो को अपने channel से publish कर दिये anyways चली अब आगे बढ़त हम लोग बात करने वालें triggered इंसान के बारे में इसका तो पहसा मिलता तो भी ये review देता anyways चली अब आगे बढ़त हम लोग बात करने वालें Cristiano Ronaldo के बारे में तो Cristiano Ronaldo ने एक record break कर दिया है जी अब finally आज ये news आया कि वो एक Saudi club के साथ sign कर लियें for 2.5 years जिसके लिए उनको 200 million euros मिलेगा per year including the commercials भाइस आप दिस इस दे biggest ever salary in football जब से ये news आया तब से अलनासर का जो Instagram account है उसके followers 5 times बढ़ गए हैं जिहां literally before this announcement उसमें 8,20,000 followers थे और राइट नाव उसमें 4.5 million followers हो गए हैं और वाल वेर उन इस topic तो इस से related एक और interesting चीज है कि हो सकता है कि कुछी दिनों में हम लोगो Ronaldo vs Messi football match देखने को मिले जहां Messi का जो club है PSD बोला जा रहा है कि वो Saudi Arabia travel करने वाले January 19th को जहां पर उनका एक friendly match होने वाले अगेंस्ट Al Nassar and Al Hilal का football club combined तो ये जो combined team बनेगा अगर उसमें Ronaldo होनगे तो हम लोगो ये बढ़िया match देखने को मिलेगा तो चली अब आगे बढ़तम लोग बात करने वाले Manoj Day के बारे में तो Manoj Day आज अपना एक वीडियो अप्लोड किये My Achievements in 2022 जिसके नीचे किसी ने ये comment किया था तुक्का लगा है तेरा तुने घंटा भी अचीव नहीं किया कोई PhD नहीं कर ली जो महनत करनी पड़ी है जिसके पर reply करते वे Manoj Day ये कहे तुम जैसे लोग सिर्फ जल सकते हो जिन्दगी में कुछ उखार नहीं पाओगे बाब के कंदों पर पलो जिन्दगी भर तो या तो चलिए अब कुछ achievements के बारे में बात करते हैं तो फिर्स्ट अफॉल आर्जी वाइंस ने complete कर चुके 100 के subscribers देन ओसी फुटी ने complete कर चुके 1 million subscribers देन आधी टेक ने complete कर चुके 8 million subscribers और फाइनली moral fact को so many many congratulations to all of them तो चलिए अब कुछ international stories के बारे मात करते हैं तो फिर्स्ट फाल में लोग बात करने वाले Andrew Tate के बारे में तो लास्ट वाले वीडियो में मैं आप लोगो बताया था कि Andrew Tate was arrested and कैसे arrest वेते वो भी बताया था so looks like he is still in trouble जिहां बोला जा रहा है कि एक Romanian court ने agree कर दिया है to the police कि वो Andrew Tate को और 30 दिनों तक के लिए detain कर सकते हैं so yeah if this is true तो जो भी investigation वागेरा है वो और 30 दिनों तक minimum चलेगा but still Andrew Tate के Twitter account से ये tweet आया था the matrix will only tell you what the matrix needs you to believe तो हो सकता है ये कोई और handle कर रहा है भी तो चल ये final story के बारे में बात करते हम लोग बात करने वाले Coffeezilla versus Logan Paul के बारे में तो Logan Paul अपने crypto scam से related एक reply वीडियो अप्लोड करने वाले and कल उन्होंने ये picture अप्लोड किया था with the caption coffee cap जहांपर वो Coffeezilla का dress पहने थे इस पर reply करते वे नीचे उन्होंने कहा and hopefully आप लोग मेरको ऐसे ही support करते रोगे ताकि next year हम लोग और भी उपर जाए and not only me I am hoping कि आपका भी next year एकदम बढ़िया जखकास हो बागी that's it for today अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो like कर देना चैनल को भी तक सब्सक्राइब नहीं कियो तो जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब भी कर लेना न्यूस सब्मिशन का लिंक डेस्क्रिप्शन में वहां से जाके आप कुछ न्यूस बजोगे तो आपको credits में मिल सकता है मेरी description में सब्सक्राइब करते रहना मिलते नेक्स वीडियो में तिल देन बबाई